नई सुबह है नए साल की, उल्लास है हर ओर छाया। नई ताजगी नई तरंगें लेके Naya saal है आया। सभी को इस नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ये साल आप सभी के लिए Mangalkari हो, शुभकारी हो और स्वास्थ्यदायक हो। सभी की जो भी मनोकामनाएँ हों वो पूर्ण हो, विपत्तियाँ आपसे दूर रहें और अगर कोई विपत्ति आए भी तो ईश्वर आपको इतनी शक्ति दे कि आप प्रसन्नता पूर्वक उनका सामना कर सकें। इस नए साल में आज ये मेरा पहला व्लॉग है नए साल का और आप सभी का Nirmal Sarish Vlogs में हार्दिक स्वागत है। Naya saal सब अपने अपने हिसाब से मनाते हैं। सोचते तो बहुत हैं हम कि हम इस नए साल में 12-1 बजे तक जागेंगे, फायरवर्क्स करेंगे, खूब उधम शोर, इतना शोर मचाएँगे कि आसपास सबको पता चले कि हमने ये Naya saal किस तरह से मनाया है। या बाहर जाएँगे घूमने, खाना वाना खाएँगे, किसी हिल स्टेशन पे चले जाएँगे, तो ये तो सब लोग करेंगे और हर साल करते आते हैं। फिर इस साल में नया क्या? इस नए साल को किसी नए तरीके से मनाइए। आराम से सुबह, पहली सुबह जल्दी उठिए या कुछ ऐसा परिवर्तन कीजिए कि लगे तो सही कि ये Naya saal है, नहीं तो हर साल तो हम यही करते हैं, तो फिर नया क्या हुआ? तो इस साल कुछ नया करने के लिए अपने मन में कुछ ऐसा सोचिए जो हमारे इस साल को एकदम बढ़िया बना दे। तो नए साल की शुरुआत अच्छे से करिए। ज़रूरी नहीं है कि 12-1 बजे तक बाहर सड़कों पे ठंड में घूमना है हमने ना, आराम से परिवार के साथ बैठ के मंगल कामनाओं के साथ Naya saal मनाइए। ईश्वर का धन्यवाद करिए कि उसने पुराना साल 2023 जैसे अच्छे से निकाला, वैसे ही 2024 में भी नई-नई खुशियाँ, नए-नए मंगल कार्य लेके आए। स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए। तो अपने हिसाब से अपने मन में कुछ ऐसा कीजिए जिससे कि ये Naya saal पिछले साल से कुछ और ही महत्वपूर्ण या कुछ और अच्छा बन जाए। अब हम बहुत काम कर सकते हैं, जैसे सबसे पहले तो यही सोचो कि Naya saal में मैंने अपने लिए ज़्यादा सोचना है। अपने में मैं और मेरा परिवार, अपने लिए सोचिए, अपने सुकून के साथ कोई कंप्रोमाइज़ मत कीजिए। जो आपका मन करता है, जो आपने सोचा हुआ है, उसी तरह से अपने नए साल को मनाइए, जैसे आप खुद को सेटिस्फाई रख सकते हैं। अपनी अच्छी हेल्थ के लिए अगर योगा करते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं तो योगा शुरू कीजिए। मॉर्निंग या इवनिंग वॉक कीजिए। मॉर्निंग वॉक तो सर्दियों में थोड़ी बंद ही हो जाती है, तो आफ्टरनून वॉक कीजिए। थोड़ा हंसिए, खुल के हंसिए और खुल के जी, ताकि दूसरों को भी थोड़ा स्पेस दे सकें। तो पहला तो अपने हेल्थ की तरफ ध्यान दीजिए, दूसरा अपने मन में जो भी कार्य आपको अच्छा लगता है वो कीजिए। हेल्थ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर हम हेल्दी होंगे तो हम अपना और अपने परिवार दोनों का ध्यान अच्छे से रख सकेंगे। और इसके अलावा हमारे आसपास के जो पड़ोसी हैं, जिनके साथ हमारा उठना बैठना है, जो हमारे रिश्तेदार हैं, सबके साथ प्यार से अच्छे से व्यवहार कीजिए, ताकि आने वाले दिनों में हमारे जो काम हैं वो सरलता से होते चले जाएं। थोड़ा बहुत मनमुटाव जो भी किसी के प्रति रहा हो पुराने साल में, उसको भूल जाओ और अपने साथ-साथ अपने परिवार की केयर भी करना बहुत ज़रूरी है। कई बार बहुत छोटी-छोटी बातें होती हैं, अगर हम उनको देखने बैठे तो लगता है इतनी सी बात थी, तो ऐसी छोटी-छोटी बातों को अपने माइंड में मत लाइए। एक्टिव बनिए, शरीर से एक्टिव बनिए, माइंड से भी एक्टिव हो, लेकिन स्ट्रेसफुल नहीं होना चाहिए। अगर कोई काम होता है तो बढ़िया, कहते हैं ना गो विद the flow. अगर कोई काम हो रहा है तो बहुत अच्छा है, नहीं हो रहा तो ये सोचो कि शायद वो हमारी डेस्टिनी में नहीं है। तो थोड़ा बहुत एडजस्ट करना सीखिए। लाइफ है, प्रभु ने जब दी है तो कुछ सोच के दी है, उसे उसी के हिसाब से चलने दीजिए, अपने हिसाब से चलाने की कोशिश मत कीजिए। जैसा हमें ईश्वर ने डेस्टिनी दी है, हमारा भाग्य दिया है, उसी में हमें खुश रहना है, और नहीं रहेंगे तो भी वही होना है। तो खुश रहना सीखिए। दो काम जरूर कीजिए, एक तो एक्सरसाइज कीजिए, एक अपने सुकून के पल ढूंढिए, और तीसरा खुश रहना सीखिए। हम खुश रहेंगे तो परिवार भी खुश रहेगा। बातें तो बहुत सारी हैं, लेकिन आज की इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। और मैं आशा करती हूँ कि आप भी अपने मन में ये निश्चय करेंगे कि Naya saal एक नए तरीके से, एक नए जोश से, एक नई सोच से मनाना है, ताकि मैं और मेरा परिवार खुश रहें। आगे आने वाले समय के लिए खुद को एक हेल्दी लाइफ दीजिए, ताकि हम अपना और अपने परिवार का ध्यान रख सकें। Thank you, keep watching, share and subscribe ज़रूर कीजिए एंड लाइक कीजिए और देखते रहिए Nirmal Sarish Vlogs. एक बार फिर से सबको तहे दिल से बहुत बहुत शुभकामनाएं। नया वर्ष आप सबके लिए Mangalkari हो। Okay, bye.